दोस्तों, आपने एक चीज़ नोटिस करी कि टाइम कितनी जल्दी बदलता है। भाई, एक टाइम था मोबाइल के ऊपर ऐसे गेम्स खेलते थे और आज का टाइम देखो कि हम मोबाइल के ऊपर ऐसे गेम्स खेल रहे हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। आने वाले टाइम पे हमें मोबाइल के ऊपर काफ़ी मस्त मस्त गेम है वो देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन यार, आज की वीडियो में जो गेम बताने वाला हूँ ना, उससे पहले भाई आप सबको मेरी तरफ से और आपकी पूरी फैमिली को भाई हैप्पी दिवाली मेरी तरफ से भी विश कर देना याद से, और दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और याद से कर देना भाई अपने पेरेंट्स को मेरी तरफ से स्पेशली। और हाँ, आज की वीडियो में जो मैं आपको गेम्स बताऊंगा ना, ये आने, आने वाले टाइम पे ना पूरी गेमिंग इंडस्ट्री को चेंज करके रख देंगे और कुछ तो ऑलरेडी कर चुके हैं भाई, इतने मस्त गेम है। यहाँ पे उनके गेम प्ले भी साथ में आपको दिखाऊंगा तो आपको क्लियर आइडिया रहेगा कि कैसा गेम प्ले होने वाला है। और काफ़ी गेम तो इनमें से ऑलमोस्ट लॉन्च हो चुके हैं, आप खेल सकते हो डाउनलोड करके। तो यहाँ पे यहाँ पे ना ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो शुरू करूँगा, लेकिन वीडियो का जो लाइक है ना वो पाँच हज़ार रहने वाला है, तो इस बार कंप्लीट कर देना। और इसी के साथ ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला गेम है दी डिवीजन रिसर्जेंस। वैसे तो I hate Ubisoft for some reason, लेकिन भाई अभी जो यूबीसॉफ्ट मोबाइल गेमिंग के लिए कर रहा है ना, वो कुछ ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल होने वाला है। मतलब यूबीसॉफ्ट की तरफ से हमें काफ़ी मस्त मस्त गेम देखने को मिल रहे हैं, उनमें से एक आता है दी डिवीजन रिसर्जेंस। भाई इसमें आपको कैंपेन मोड तो देखने को मिलेगा ही तगड़ा, साथ में आप देख सकते हो बीच में जो आपको हाई क्वालिटी कटसीन देखने को मिलते हैं ना, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाया, वो गेम के अंदर देखने को मिलते हैं। भाई किसी पीसी गेम से वो कम नहीं है। और साथ में जो इसका गेम प्ले है वहाँ पर भी जो ग्राफिक्स क्वालिटी है ना वो काफ़ी शानदार है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें आपको कैंपेन मोड देखने को मिलेगा, जिसमें आपको एक स्टोरी लाइन फॉलो करनी होती है भाई कि यहाँ पे एक कोई वायरस फैल चुका है जिसकी वजह से लोग काफ़ी वो हो रहे हैं और सड़कों पे तमाशा हो रहा है, मतलब ऐसे जाके सिंपली उन एनिमीज को जाके आपको मारना है। तो काफ़ी खतरनाक कंसेप्ट सा रखा गया, पूरा एक स्टोरी मोड देखने को मिलेगा। और इतना ही नहीं, अगर अपने दोस्तों के साथ खेलना चाहते हो तो मल्टीप्लेयर वाला मोड भी देखने को मिलेगा। और इसके अलावा अगर ऑनलाइन प्लेयर्स के साथ फाइट करनी है ना तो आपको पीवीपी मोड भी देखने को मिलेगा, साथ में पीवीपी एनिमी वाला मोड भी देखने को मिलेगा, प्लेयर वर्सेस एनिमी वाला। और इसके अलावा Open World एनवायरनमेंट देखने को मिलता है भाई, उसमें भी आप थोड़ा बहुत एक्सप्लोर कर पाओगे, तो वो चीज़ काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। दोस्तों, हमारा दूसरा गेम है लॉस्ट फ्यूचर। भाई ये भी कंसेप्ट काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। यहाँ पे ज़ॉम्बीज बन चुके हैं सब, सिर्फ कुछ ही लोग बचे हैं जो सर्वाइव कर रहे हैं इस आइलैंड के ऊपर, आप बोल सकते हो। और यहाँ पे आपको भी सर्वाइव करना है और रास्ते में बहुत सारे ज़ॉम्बीज मिलेंगे जिनको आप मार सकते हो। आपके पास अलग अलग सर्वाइवर्स होंगे, उनके पास जो वेपन्स वगैरह रहते हैं ना वो भी अलग अलग रहेंगे। इसमें जो मेली अटैक्स है ना वो काफ़ी शानदार है, यहाँ पे आप देख भी सकते हो, मैंने गेम प्ले यहाँ पे आपको दिखाया और अभी इस गेम को डाउनलोड करके खेल भी सकते हो। और यहाँ पे पूरा एक Open World एनवायरनमेंट भी देखने को मिलता है, तो आप चीज़ें एक्सप्लोर भी करोगे। और यहाँ पे आपको चीज़ें क्राफ्ट भी करनी है भाई, आपको कुछ पार्ट्स वगैरह ढूंढने हैं ताकि आप इस जगह पे सर्वाइव कर पाओ, इस जगह से निकल पाओ। तो उस हिसाब से आपको कुछ है वो पार्ट्स देखने को मिलते हैं, तो आप चीज़ें बिल्ड करते हो यहाँ पे और चीज़ें क्राफ्ट भी कर रहे हो साथ में, तो ये चीज़ काफ़ी मज़ेदार है।
और यहाँ पे ज़ॉम्बीज वेव्स में भी देखने को मिलते हैं, तो उनके साथ फाइट करने में एक अलग ही मजा आएगा। भाई मेरे को ये गेम काफ़ी शानदार लगा। अगर आप कोई बढ़िया सा ज़ॉम्बी वाला गेम ढूंढ रहे हो ना, सर्वाइवल टाइप वाला, जिसमें क्राफ्टिंग भी देखने को मिले, तो ये गेम आप ही के लिए बना है। दोस्तों हमारा तीसरा गेम है असेसन्स क्रीड जेड। इसलिए मैंने बोला था यूबीसॉफ्ट जो इस समय मोबाइल के लिए कर रहा है ना, वो कुछ ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल है। भाई असेसन्स क्रीड का इतना मस्त गेम हमें मोबाइल के लिए देखने को मिला और ये स्पेशली मोबाइल के लिए बनाया गया है। ऐसा नहीं कि किसी पीसी गेम को पोर्ट किया हो, पूरा एक गेम पूरा शुरू से लेके मोबाइल के लिए बनाया गया और काफ़ी ज़बरदस्त भी है। इसमें कुछ आरपीजी एलिमेंट्स ज़रूर रहेंगे जो कि आप गेम प्ले के दौरान भी देख सकते हो, आपको आइडिया लग गया होगा। लेकिन फिर भी आपको असेसन्स क्रीड में पता है भाई आपको स्टोरी मोड मस्त देखने को मिलेगा और एनिमीज के साथ फाइट भी मस्त होगी। एक अच्छा खासा story mode, high quality cut scene, even जो बॉस बैटल्स देखने को मिलते हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हो। इसलिए मैंने बॉस बैटल वाला सीन रखा है जो कि काफ़ी कूल लगते हैं और आपको काफ़ी अलग अलग बॉस बैटल्स देखने को मिलेंगे, तो उनके साथ फाइट करने में काफ़ी मजा आएगा। बाकी गेम की ग्राफिक्स क्वालिटी तो कुछ ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल है भाई, नो डाउट ये भी गेम काफ़ी मज़ेदार है। और वैसे भी असेसन्स क्रीड का मोबाइल के ऊपर कोई ढंग का गेम भी नहीं था, तो ये काम यूबीसॉफ्ट ने काफ़ी अच्छा किया। दोस्तों जो हमारा फोर्थ नंबर पे गेम आता है उस गेम का नाम है ब्लेड ऑफ गॉड 2। दोस्तों अगर लोगों को नहीं पता, मैं पहले बता दूं, ब्लेड ऑफ गॉड जो वन था ना वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। उसका गेम प्ले काफ़ी मस्त था, एक अच्छा खासा स्टोरी मोड देखने को मिलता था, एक्शन था, एडवेंचर था और इवन काफ़ी मस्त बॉस बैटल्स देखने को मिलते थे। लेकिन जब मैंने टू को डाउनलोड करके कल खेला ना भाई, इसका जो गेम प्ले आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में कुछ बॉस बैटल्स वाला कंसेप्ट है वो रखा जाता है, उसके बाद खुद को अपग्रेड करते हो, करैक्टर्स वगैरह कुछ ऐसा सीन रहता है। लेकिन जब मैंने इसको खेला भाई देखो फाइटिंग तो काफ़ी मस्त है जो आप बॉस के साथ करते हो, आपके पास जो स्किल्स भी मिलती है ना आगे जाके काफ़ी और भी अनलॉक्स होंगी, लेकिन जो स्टार्टिंग में स्किल्स भी मिल रही है उनके साथ फाइट करने में काफ़ी मज़ा आ रहा है। आप अपने अपने स्किल्स पॉइंट है वो इंक्रीज करोगे फाइट्स करके, कुछ ऐसा कंसेप्ट रहेगा। लेकिन इसमें कोई स्टोरी मोड या कुछ ऐसा सीन मेरे को अभी नहीं देखने को मिला, या तो फिर हो सकता है अभी इसका कैंपेन मोड ऐड होगा, लेकिन स्टार्टिंग में सिर्फ आपको ऐसे बॉस बैटल्स है वो देखने को मिलते हैं। अलग अलग लोकेशन पे भेजते हैं, वहाँ पे एक बड़ा सा बॉस आता है, उसके साथ आपकी फाइट होती है, बस कुछ ऐसा कंसेप्ट रखा गया। लेकिन जो कट सीन है ना भाई और जो म्यूजिक है वो इस गेम का बहुत मस्त है भाई, उसको आप जरूर एंजॉय करोगे। बाकी बॉस बैटल भी काफी मस्त है, उनके साथ फाइट भी करोगे तो वो भी काफी मजा आएगा। दोस्तों हमारा फिफ्थ नंबर पे गेम आता है ब्राइट मेमोरी। दोस्तों अगर आपने हमेशा सुना होगा कि एक अच्छा गेम बनाने के लिए पूरी टीम लगती है, इतने सारे मेंबर्स चाहिए होते हैं, इतना टाइम चाहिए होता है, वैसे टाइम तो चाहिए होता है हर चीज़ में, लेकिन यहाँ पे एक सिंगल बंदे ने भाई ये वाला गेम बनाया था और इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ था कि आप सोच भी नहीं सकते। इसका गेम प्ले काफ़ी छोटा सा है, शायद आपको मोबाइल के ऊपर एक या डेढ़ घंटे के आसपास का गेम प्ले देखने को मिलेगा। प्ले स्टोर पर लिखा भी हुआ है कि बाय करने से पहले सोच लेना कि आपको सिर्फ इतने टाइम के लिए गेम खेलने को मिलेगा। और यहाँ पे जो गेम है ना भाई वो काफ़ी मस्त है। मतलब अगर आपको कोई फास्ट पेस शूटिंग वाला गेम चाहिए ना जिसमें एकदम से एनिमीज आते रहते हैं ताबड़तोड़, खतरनाक क्रिएचर्स भी आते हैं जिनके साथ आप फाइट करोगे, और साथ में जो एनवायरनमेंट है आसपास का वो भी इतना प्यारा है भाई। मतलब एक पीसी गेम ही आपको मोबाइल के लिए खेलने को मिल रहा है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़बरदस्त थी। वैसे ऑलमोस्ट काफ़ी लोगों ने ब्राइट मेमोरी खेला ही होगा, एक टाइम पे इसकी पॉपुलैरिटी काफ़ी ज़्यादा थी। बाकी किस किस ने खेला है और कैसा लगा था कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा सिक्स नंबर पर गेम आता है उस गेम का नाम है एलियन आइसोलेशन। भाई अगर आप कोई ऐसा सर्वाइवल गेम ढूंढ रहे हो ना जिसमें आपको सर्वाइव कर रहे हैं ऐसे एस्केप करना है एक जगह से, तो ये वाला गेम बेस्ट होने वाला है। ग्राफिक्स क्वालिटी तो इसकी मस्त है ही, लेकिन जो इसका गेम प्ले है ना भाई वो सबसे बेस्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप एक स्पेसशिप टाइप इस जगह में हो भाई ऐसे, लेकिन वहाँ पे होता क्या है, एक एलियन है भाई जो कि जैसे ही ह्यूमंस को देखता है ना, मतलब खाना शुरू कर देता है, उन्हें हंट करता है, मार देता है। लेकिन इस जगह पे आपको सर्वाइव करना है, अपना दिमाग यूज़ करना है भाई, और उस एलियन से भी बच के रहना है। और जो आपका बाकी का क्रू मेंबर है ना भाई वो मर चुके हैं, तो उस हिसाब से आपको सर्वाइव करना होगा। यहाँ पे काफ़ी नई नई चीज़ें देखने को मिलती है और वैसे भी एस्केप गेम्स होते हैं ना जो ऐसे, वो काफ़ी मस्त लगते हैं। मैं ऐसे गेम्स को काफ़ी एंजॉय करता हूँ क्योंकि एक डर भी बना रहता है कि एलियन भाई आपको कहीं भी ढूंढ सकता है, तो वो चीज़ काफ़ी मज़ेदार है। दोस्तों जो हमारा सेवन्थ नंबर पर गेम आता है उस गेम का नाम है पास्कल वेजर। भाई इस गेम के बारे में शायद काफ़ी कम लोगों को पता है, लेकिन अगर आपको सोल्स टाइप गेम पसंद आते हैं ना तो ये वाला गेम आपको काफ़ी पसंद आएगा। कुछ वैसे ही वाइब देखने को मिलेगी और इसमें इवन स्टोरी मोड देखने को मिलता है और जो इवन जो इसमें कट सीन देखने को मिलते हैं वो किसी पीसी गेम से कम नहीं है भाई। इसके अलावा जो इसका कॉम्बैट सिस्टम है उसको भी आप काफ़ी अच्छा खासा एंजॉय करोगे। एनिमीज के साथ फाइट करने में काफ़ी मजा आता है, बॉस बैटल्स भी देखने को मिलेंगे और बीच बीच में ऐसे कट सीन भी आते रहते हैं स्टोरी के हिसाब से, तो स्टोरी मिशन देखने को मिलेंगे। और अगर आपने मोस्टली नोटिस किया हो ना कि मोबाइल गेम्स के ऊपर डीएलसी कितनी कम आती है, लेकिन इस गेम के लिए डीएलसीज भी आई थी भाई, तो सोच सकते हो कि ये गेम किस हद तक पॉपुलर हुआ था। लेकिन काफ़ी लोगों ने शायद इसलिए नहीं खेला क्योंकि ये वाला गेम पेड था भाई, लेकिन अभी इसका प्राइस इतना ज़्यादा नहीं है, अगर आप चाहो तो इसको बाई करके खेल सकते हो। काफ़ी मस्त गेम है भाई। अगर आपको स्टोरी टाइप वाले ऐसे एक्शन एडवेंचर वाले गेम पसंद आते हैं ना, जैसे मैंने जब स्टार्टिंग में बोला सोल्स टाइप अगर आपको गेम पसंद आते हैं तो आपको ये वाला गेम बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा एट्थ नंबर पर गेम आता है उस गेम का नाम है Devil May Cry mobile. Already PC और कंसोल्स के ऊपर काफी ज्यादा पॉपुलर गेम है भाई, लेकिन मोबाइल के लिए इसको ऐसा कोई पोर्ट नहीं किया गया, एक स्पेशल गेम बनाया गया था जो कि काफी जबरदस्त था। मेरे को स्टार्टिंग में याद है जब मैंने ये गेम फर्स्ट टाइम खेला था ना भाई, पांच मिनट खेलने के बाद मेरा फोन फटने को रेडी हो गया था, इतना ज़्यादा हीट हो रहा था। लेकिन अभी इस गेम को काफ़ी ऑप्टिमाइज किया गया मोबाइल के लिए, अभी आप बड़े आराम से खेल सकते हो। बाकी डेविल मे क्राई का कंसेप्ट सभी को पता है, पहले तो इसमें आपको स्टोरी मोड देखने को मिलेगा, बाकी जो इसका एक्शन है ना, फाइट करने का तरीका, वही सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। मोस्टली आपने पीसी और कंसोल्स गेम में देखा ही होगा, तो कुछ वैसा ही कंसेप्ट यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। स्टोरी मोड देखने को मिलेगा आपको, ऐसे अलग अलग लोकेशन पे मिशन पे भेजा जाता है, वहाँ पे काफ़ी अजीब तरह के क्रिएचर्स हैं जिनके साथ फाइट करनी है, इवन बॉस बैटल्स भी देखने को मिलते हैं जो कि काफ़ी मस्त है। दोस्तों जो हमारा नाइन्थ नंबर पर गेम है तो उस गेम का नाम है मेटल रेवोल्यूशन। दोस्तों आपने बहुत सारे फाइटिंग गेम्स खेले होंगे मोबाइल के ऊपर, काफ़ी मस्त गेम है भी, जैसे मॉर्टल कॉम्बैट है, इसके अलावा टेकन भी आया था, इसके अलावा और भी काफ़ी सारे मस्त फाइटिंग गेम्स है। लेकिन भाई अगर आपको कुछ ऐसा कोई रोबोट्स वाला गेम चाहिए ना जिसमें काफ़ी मस्त क्वालिटी देखने को मिले, तो मेटल रेवोल्यूशन भाई बेस्ट गेम है। पहले तो इसमें अलग अलग तरह के फाइटर्स देखने को मिलेंगे भाई जो कि काफ़ी कूल है, सबके पास अपनी अपनी स्पेशल स्किल्स होती है, फाइट करने का तरीका होता है जो कि काफ़ी मस्त रहता है। इवन इसके अलावा आप स्किन्स वगैरह भी चेंज कर सकते हो जो कि काफ़ी मस्त कंसेप्ट लगा मेरे को। और यहाँ पे फाइट करने का जो तरीका है ना भाई, जो मूव्स हैं, जो इवन फिनिशर्स हैं इन गेम्स में भाई, वो काफ़ी मस्त है। इसके अलावा शायद इसमें आप डुओ मोड भी खेल सकते हो अपना टीम अप करके, तो वो चीज़ मेरे को काफ़ी मस्त लगी। दोस्तों जो हमारा टेंथ पोजीशन पर गेम आता है उस गेम का नाम है कार एक्स स्ट्रीट। भाई ये गेम काफ़ी पॉपुलर हुआ था जब आया भी था और अभी भी पॉपुलर ही चल रहा है, क्योंकि भाई एक तो आपको रेसिंग वाला गेम तो देखने को मिल ही रहा है, लेकिन साथ में इसमें आपको Open World एनवायरनमेंट देखने को मिलता है, तो उसको आप एक्सप्लोर करते हो भाई, या मिशन वगैरह भी एक्सेप्ट करते हो, रेस वगैरह करते हो, तो वो चीज़ काफ़ी ज़बरदस्त लगी थी लोगों को। और इसके भाई जो मेन सबसे बड़ी बात थी ना, वो थी इस गेम की ग्राफिक्स क्वालिटी। यहाँ पे आप देख सकते हो शायद पीसी में ऐसे ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं भाई जो आपको मोबाइल में प्रोवाइड करवाए गए हैं, तो ये चीज़ काफ़ी मस्त थी। बाकी इसके अलावा कार की जो कस्टमाइजेशन रखी गई है ना वो भी काफ़ी हद तक ज़्यादा है भाई, आप एक एक चीज़ पूरी चेंज कर सकते हो, डिटेलिंग की और डिटेलिंग के ऊपर भी काफ़ी ध्यान रखा गया, इसलिए ये वाला गेम काफ़ी पॉपुलर हुआ। दोस्तों हमारा इलेवंथ पोजीशन पर जो गेम आता है वो है the house of the Vinci three. भाई जिन लोगों को नहीं पता, इसके पहले भी दो पार्ट आ चुके हैं जो काफ़ी पॉपुलर हुए थे। ये पजल वालों के लिए, जिनको पजल बेस्ड वाले कंसेप्ट वाले गेम पसंद आते हैं, अगर आपने रूम सीरीज खेली है तो आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसा गेम होने वाला है, तो कुछ वैसा ही कंसेप्ट रहने वाला है। यहाँ पे आपको एक मिस्ट्री सोल्व करनी है और काफ़ी सारे पजल्स देखने को मिलेंगे, और गेम की ग्राफिक्स क्वालिटी नो डाउट भाई किसी पीसी वाले पजल गेम से कम नहीं है, तो आपको वो चीज़ काफ़ी पसंद आएगी। अगर आपको भी ऐसे दिमाग लड़ाना पसंद है ना, ऐसे मिस्ट्री वाले गेम पसंद है, तो इस गेम को जरूर ट्राई करना। दोस्तों हमारा ट्वेल्थ पोजीशन पर आता है जेंशिन इंपैक्ट। भाई अगर आप मेरे चैनल पे आप काफ़ी टाइम से हो ना तो आपको पता चल गया होगा मैंने इस गेम को काफ़ी बार कवर किया है, क्योंकि ये गेम इतना मस्त है ना भाई। अगर आप एनिमे देखते हो ना भाई तो समझ लो आपको एक नया एनिमे देखने को मिल रहा है, इस लेवल का गेम है। पहले तो इसमें आपको Open World एनवायरनमेंट देखने को मिलता है जो कि काफ़ी बड़ा एरिया है। अभी तक इस गेम का जो साइज भी है ना वो पच्चीस जीबी के आसपास हो चुका है भाई। मोबाइल के ऊपर सोचो इतना बड़ा गेम, और यहाँ पे Open World एनवायरनमेंट तो है ही साथ में, जिसमें आप अपने स्किल्स वगैरह अपग्रेड करते हो, काफ़ी नई चीज़ें एक्सप्लोर करते हो, लेकिन साथ में जो आप स्टोरी मिशन फॉलो करते हैं ना उसमें आपको अलग अलग करैक्टर्स देखने को मिलते हैं, तो आप करैक्टर फाइट के दौरान भी स्विच कर सकते हो, जो कि काफ़ी कूल चीज़ लगी मेरे को। इसके अलावा काफ़ी मिस्ट्रीज वगैरह सोल्व करते हो भाई, इवन स्टोरी मोड के हिसाब से जैसे फॉलो करोगे फाइट करने को मिलती है, काफ़ी खतरनाक बैटल्स देखने को मिलते हैं, फिनिशर्स भी रखे गए हैं जो काफ़ी कूल लगते हैं भाई। अगर बिल्कुल एनिमे वाली वाइब लेना चाहते हो ना तो इस गेम को बिल्कुल भी मिस मत करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा थर्टीन पोजीशन पर गेम आता है उस गेम का नाम है अनडोन मोबाइल। इस गेम गेम के बारे में भी काफ़ी लोग जानते होंगे क्योंकि काफ़ी पॉपुलर हो चुका है। पहले तो स्टार्टिंग में आपको करैक्टर कस्टमाइजेशन काफ़ी हद तक देखने को मिलती है जो कि मेरे को काफ़ी कूल लगी। इसके अलावा जो बीच में कटसीन देखने को मिलते हैं ना गेम के दौरान वो भी काफ़ी मस्त है, किसी पीसी गेम से कम नहीं है। उसके बाद जो आपको Open World एनवायरनमेंट देखने को मिलता है जिसको आप एक्सप्लोर करते हो, स्टोरी मिशन फॉलो करते हो, इवन साथ में आपको चीज़ें क्राफ्ट करने को मिलती हैं, बिल्ड करनी होती है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में एक गेम बताया था ना लॉस्ट फ्यूचर, ये भी बिल्कुल वैसे ही कंसेप्ट वाला गेम होने वाला है। आपको चीज़ें क्राफ्ट करनी है, यहाँ पे बिल्ड करनी है, इवन ज़ॉम्बीज़ के साथ फाइट करनी है, वो ज़ॉम्बीज़ वेव्स में भी आते हैं भाई, उनके साथ फाइट करने में काफ़ी मज़ा आएगा। तो ऐसे गेम आज की डेट में भी भाई काफ़ी पॉपुलर ही चल रहे हैं वैसे अगर आपने नोटिस किया हो तो। अगर आपको ऐसे ज़ॉम्बीज़ वाले गेम पसंद आते हैं ना क्राफ्टिंग वाले, तो इस गेम को जरूर ट्राई करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा फोर्टीन पोजीशन पर गेम आता है उस गेम का नाम है ब्लैक डेजर्ट मोबाइल। हालांकि पहले मैंने सोचा था कि इस गेम को क्यों ही ऐड करना, लेकिन इसकी पॉपुलरिटी तो आप सभी को पता ही है भाई, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है एम एम अगर आपको गेम्स ऐसे पसंद आते हैं ना तो आपको ये वाला गेम बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। पहले तो इसमें बहुत सारे ऑनलाइन प्लेयर रहते हैं, उनकी मदद से आप फाइट में जा सकते हो, मिशंस पे जा सकते हो भाई। पर तो ये चीज़ें काफ़ी मस्त लगती हैं कैसे ऑनलाइन प्लेयर्स के साथ जाओगे। और यहाँ पे काफ़ी अलग अलग आपको करैक्टर्स देखने को मिलते हैं जिनके पास स्पेशल पावर्स अलग अलग होती है, स्किल्स अलग देखने को मिलते हैं, तो वो चीज़ भी काफ़ी कूल लगती है यहाँ पे फाइट के दौरान। और इतना ही नहीं भाई, इसमें मतलब आप रियल लाइफ सिमुलेटर टाइप भी होता है ना, वैसी वाली लाइफ भी जी रहे होते हो। बाकी नए ऑनलाइन प्लेयर्स मिल रहे हैं, उनके साथ मिशन पे जा रहे हो, वो टास्क करने में आपकी हेल्प कर रहे हैं, तो उसकी वजह से ये कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रखी है भाई इस ब्लैक डेजर्ट की। बाकी कौन कौन इंडिया में इस गेम को खेलता है, इंडिया में थोड़ा कम पॉपुलर है, बाकी फिर भी कौन खेलता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। दोस्तों जो हमारा लास्ट गेम है वो है शैडो फाइट अरीना। भाई ये सफर शैडो फाइट का कहाँ से शुरू हुआ था और कहाँ तक आ चुका है, आप गेम प्ले देख सकते हो। वो बात अलग है लोग आज की डेट में भी शैडो फाइट टू को ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन मैं अपनी सही बात बोलूँ ना तो मेरे को शैडो फाइट अरीना काफ़ी ज़्यादा पसंद है भाई। पहले तो इसमें ऑनलाइन प्लेयर्स के साथ जो फाइट करनी होती है ना भाई, वो चीज़ मेरे को काफ़ी मज़ेदार लगती है। ट्रॉफीज़ वाला कंसेप्ट रखा गया है और इवन यहाँ पे आपको बंदे भी दिख रहे हैं, ऐसे शेडो नहीं दिख रही भाई, पूरे ऐसे बंदे दिख रहे हैं और सबके पास अलग अलग एबिलिटीज़ है। क्या मस्त मस्त यहाँ पे आपको फाइटर्स देखने को मिलते हैं भाई। एक टाइम पे मैंने ये गेम काफ़ी ज़्यादा खेला है। बाकी shadow fight series no doubt काफ़ी मस्त काम कर रहे हैं भाई। ऑलरेडी नए नए इसमें फाइटर्स भी इंट्रोड्यूस किए गए थे जो कि काफ़ी मस्त लगे। बाकी कौन कौन खेलता है शैडो फाइट यार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर एक भी गेम पसंद आया हो ना, डाउनलोड करके खेलने वाले हो तो जस्ट अभी वीडियो को लाइक कर दो और अपने खास किसी दोस्त के साथ शेयर कर दो जिसको ऐसे Android गेम्स खेलना या फिर ऐसे वीडियोस देखना पसंद है, तो उनके साथ वीडियो भी शेयर कर देना। And thanks for watching this video.